तो दोस्तों आज ट्वेंटी सेकेंड सितंबर 2022 बात करेंगे इस वीडियो पे आईटी सेक्टर का एक बहुत ही फास्ट ग्रोइंग कंपनी जिसका नाम है केपीआई टेक्नोलॉजी लिमिटेड, जिसके अंदर मेरा लगातार खरीदारी करने का राय था। इवन आज की डेट पे भी मेरा राय एकदम सेम है। मार्केट के अंदर आज बहुत ही ज़्यादा वॉलेटिलिटी था, स्पेशली आईटी सेक्टर के अंदर आज गिरावट हुआ। TCS, Infosys, wipro जैसे बड़े कंपनी का शेयर कहीं ना कहीं अपना 52 वीक्स लो के आसपास आज जाके क्लोजिंग दिया। उसके बाद भी आज आईटी सेक्टर का एक दूसरा कंपनी KPIT technology ने लगभग 11% ऊपर जाके क्लोजिंग दिया छह सौ छियासठ रुपए पे। अनबिलीवेबल जो कि यहाँ पे हमें गेन देखने को मिला आज KPIT की शेयर के अंदर। तो इसके पीछे वजह क्या है, जो कि लास्ट डे भी मैं आपको डिस्कशन किया था इस पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर कि KPIT दोस्तों आगे कुछ दिनों में काफ़ी तेज़ हो सकता है। और आज की डेट पे दोस्तों एक ऐसा न्यूज़ आया है ग्लोबल ब्रोकरेज कंपनीज की तरफ से, तो आप देख सकते हो KPI technology share gain 5%, मतलब जब ये न्यूज़ पब्लिश हुआ था सुबह 10 बजे के आसपास, उस टाइम पे 5% के आसपास गेन किया था। Goldman Sachs return buy after acquisition. तो बेसिकली गोल्डमैन सैच एक बहुत बड़ा ग्लोबल ब्रोकरेज कंपनीज KPIT के अंदर बाइंग का रिकमेंड किया। उसके साथ साथ टारगेट जो दिया दोस्तों अपना ऑल टाइम हाई से कहीं परसेंट ऊपर, यहाँ पे आप बोल सकते हो। तो चलिए कितना टारगेट दिया सब कुछ हम डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको जो लास्ट डे न्यूज़ आया था, जो कि लास्ट डे जो कि वीडियो में भी मैं आपको शेयर किया था, जो इस चैनल को फॉलो करते हैं उनको अच्छे से मालूम होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो न्यूज़ का headline, KPI tech acquires four Technica group companies for 640 crore. तो बेसिकली एक दूसरे बाहर देश की एक कंपनी, मतलब पूरा पूरा ग्रुप जिसके अंदर टोटल 4 कंपनी है, उसको पूरा का पूरा यहाँ पे एक्वायर कर लिया और 100% एक्वायरेशन हुआ। कितने रुपए पे? 640 करोड़ रुपए पे। बट हाँ, ये एक स्म-, अ, जो कि एक स्टार्टअप कंपनी है, तो ये भी आपको ध्यान में होना चाहिए क्योंकि बेसिकली स्टार्टअप कंपनी थोड़ा बहुत रिस्की जरूर होता है। तो देखिए थोड़ा सा हम आर्टिकल्स को पढ़ लेते हैं। KPI टेक ऑन वेडनेसडे, तो ये कल का न्यूज़ था जो कि कल भी मैं आपके साथ शेयर किया था। Wednesday announce that it its board has approved the acquisition of 4 of the Technica group companies with euro 80 million euro, जो कि इंडियन करेंसी वाइज अप्रॉक्सीमेटली 640 करोड़ के आसपास। Fixed consideration to be paid over 6 month. तो ये जो पैसा है नेक्स्ट 6 महीने के भीतर भीतर जो कि कंपनी को पे कर देगा केपीआई टेक्नोलॉजी ने। अब देखिए the deal is expected to be close by the end of October 22, मतलब इसी साल अक्टूबर के अंदर दोस्तों ये डील, uh, यहाँ पे कंप्लीटली क्लोज हो जाएगा। पोस्ट फुलफिलमेंट, तो ये डील हो जाने के बाद आप देख सकते हो at the end of the Technica group will be fully owned by KPI technology. इसका मतलब ये डील क्लोज हो जाने के बाद, ये डील एकदम सक्सेसफुल हो जाने के बाद जो कि अक्टूबर की एंड तक हो जाएगा, ऐसा यहाँ पे मेंशन किया। तो इसके बाद ये जो टेक्निका ग्रुप है कंप्लीटली किसके अंडर चला जाएगा, केपीआई टेक्नोलॉजी के अंदर। तो ये काफ़ी अच्छी अपडेट है क्योंकि देखिए कंपनी के बिजनेस जो एक्सपेंशन है वो दोस्तों आप बोल सकते हो कि बहुत हद तक यहाँ पे बढ़ जाएगा, बिजनेस और ज़्यादा एक्सपैंड हो जाएगा। और कोई भी कंपनी का अगर बिजनेस एक्सपैंड होता है तो उसका इंपैक्ट सीधा सीधा उसका जो बैलेंस शीट है, यानी कंपनी का जो फाइनेंशियल ग्रोथ है, वहाँ पे आपको साफ साफ जरूर देखने को मिलेगा। तो जिस वजह से बेसिकली शेयर के अंदर आज हमें तेजी देखने को मिला। साथ ही साथ दोस्तों गोल्डमैन सैच की तरफ से एक ऐसा टारगेट दिया जो कि अपना ऑल टाइम हाई से भी ऊपर है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो गोल्डमैन सैच ने जो कि बाइंग का रिकमेंडेशन दिया KPI टेक्नोलॉजी के अंदर, और टारगेट प्राइस दिया नौ सौ रुपये का। कोई छोटा मोटा टारगेट नहीं, आज की डेट पे शेयर क्लोजिंग दिया छः सौ छियासठ रुपये पे और इनका टारगेट प्राइस आया नौ सौ रुपये का। और भी यहाँ पे बहुत कुछ चीज़ों के ऊपर यहाँ पे डिस्कशन किया, जैसे कि फाइनेंशियल पैरामीटर्स के ऊपर। साथ ही साथ दोस्तों उसके ऊपर हम चलेंगे और एक अपडेट मैं आपको दिखा देता हूँ। तो देखिए प्रभुदास प्रभुदास लीलाधर जो कि एक इंडियन ब्रोकरेज कंपनी है, इनके तरफ से भी बाइंग का रिकमेंडेशन आया था। बेसिकली टारगेट प्राइस तो दोस्तों आज ये जो न्यूज़ आया था ये मॉर्निंग पे आया था, तो उस टाइम पे साढ़े छः सौ का टारगेट अचीव नहीं किया था। फाइनली जब हमने देखा डे के एंड में ये टारगेट तो आराम से अचीव हो गया, इवन इसके बहुत ऊपर जाके शेयर क्लोजिंग दिया था। तो बेसिकली देखिए दूसरे अगर आपके दिमाग में शायद ये क्वेश्चन आया होगा कि दूसरे आईटी में तो इतना गिरावट हो रहा है, बट KPIT के अंदर अगर आप बात करें टाटा एलेक्सी के अंदर, इसमें क्यों गिरावट नहीं हो रहा है? क्योंकि बेसिकली दोस्तों ये जो आईटी सेक्टर है इसमें बहुत अलग अलग सेगमेंट है। अब देखिए TCS को देखिए, वो हो गया आपका कंसल्टेंसी सेगमेंट पे, wipro, Infosys ये पर्टिकुलर जो सॉफ्टवेयर सेगमेंट पे। तो ऐसे ही दोस्तों जो यहाँ पे टाटा एलेक्सी हो गया, KPIT हो गया, ये सारे जो कंपनी काम करता है आईटी सेक्टर के अंदर, ये काम करता है ऑटोमेशन सेगमेंट के ऊपर, ठीक है, जिसके अंदर ह्यूज ग्रोथ है। आपने शायद देखा होगा KPIT या टाटा एलेक्सी के अंदर लास्ट जब मार्केट गिरावट हुआ था आईटी सेक्टर के अंदर इतना गिरावट हो, उसके बाद भी कोई बहुत बड़ा गिरावट आपको देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये है मेन रीज़न बेसिकली। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कंपनी का एक टाइम पे जहाँ पे सिर्फ और सिर्फ पूरा फाइनेंशियल ईयर मिला के 55 करोड़ के आसपास प्रॉफिट होता था, आज की डेट पे देखिए फिर डेढ़ सौ करोड़ के आसपास था, उसके बाद देखिए ढाई सौ करोड़ क्रॉस कर गया और <coughs> रिसेंटली अगर हम बात करें सॉरी तीन सौ करोड़ का ऊपर पहुंच चुका है इसी फाइनेंशियल ईयर पे। अभी तो बहुत सारे क्वार्टर बाकी भी है। तो देखिए यहाँ पे काफ़ी अच्छा ग्रोथ हमें कंपनी का जो यहाँ पे बैलेंस शीट में साफ साफ नजर आ रहा है। साथ ही साथ अगर हम बात करें कंपनी ने अपना जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन यानी ओपीएम, इसके ऊपर भी बहुत ध्यान रखा। जैसे कि आप देख सकते हो पहले कितना था, तेरह चौदह परसेंट था, उसके बाद देखिए पंद्रह परसेंट हुआ, अठारह परसेंट, इसी फाइनेंशियल ईयर पे कितना नाइनटीन परसेंट के आसपास दोस्तों पहुंच चुका है मार्जिन। तो काफ़ी अच्छा खासा हमें मार्जिन के अंदर भी जंप देखने को मिला लास्ट कुछ क्वार्टर में। तो बेसिकली ये कुछ रीज़न है जो कि हमने देखा KPIT की थोड़ा सा डिफरेंट बनाता है दूसरे जो छोटे आईटी सेक्टर कंपनी से। फिलहाल आज के डेट में तेज़ी के साथ साथ भारी भरकम वॉल्यूम भी देखने को मिला, जैसे कि आप, आप देख सकते हो कल भी इसके अंदर तेज़ी होने का चांस है। मार्केट तो क्लोज हो गया, उसके बाद भी लगभग पंद्रह हज़ार के ऊपर शेयर ए मॉडल लग चुका है बाइंग साइड में। आज दोस्तों करोड़ों की वॉल्यूम या जो कि यहाँ पे वॉल्यूम देखने को मिला ऑलमोस्ट एक करोड़ सत्तर लाख के आसपास, जो कि टोटल शेयर ट्रेड हुआ उससे थोड़ा कम, और उसके अंदर डिलीवरी देखने को मिला ऑलमोस्ट उनतालीस लाख अड़सठ हज़ार के ऊपर, यानी परसेंटेज ऑफ डिलीवरी भी दोस्तों ऑलमोस्ट ट्वेंटी थ्री परसेंट के ऊपर हमें देखने को मिला। यानी बहुत कम, यही नहीं कि आज बहुत कम डिलीवरी हुआ, काफ़ी अच्छा खासा डिलीवरी हमें देखने को मिला KPIT के अंदर। अब चलिए मैं आपको सीधा चार्ट पैटर्न के ऊपर लेके चलता हूँ कि आपका आगे का रणनीति क्या हो सकता है, कि आपको इमीडिएटली लेवल पे बाई करना चाहिए या थोड़ी देर बाद आपको रुक के बाई करना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो KPIT का जो कि लास्ट दो हफ्ते का कैंडल स्टिक चार्ट पैटर्न जो कि मैं आपके सामने ओपन किया। लास्ट कुछ दिनों से हमने देखा था शेयर यहाँ पे थोड़ा बहुत यहाँ पे कंसोलिडेशन फेज में चला पाँच सौ साठ सत्तर रुपये के आसपास। उसके बाद देखिए लगातार तेज़ी के साथ साथ ऑलमोस्ट सौ पॉइंट के आसपास जंप लगा दिया लास्ट तीन चार दिन के भीतर भीतर, और शेयर पहुंच गया दोस्तों सीधा सीधा छः सौ आज सत्तर का लेवल भी टच किया था क्लोजिंग दिया, उसके ठीक थोड़ा सा नीचे आके।
तो लगभग तीन महीने का कैंडलस्टिक चार्ट पैटर्न अगर आप देखोगे दोस्तों ध्यान से, तो यहाँ पे आप देख सकते हो शेयर के अंदर आज की डेट पे तेज़ी के बाद इसका आर एस I index लगभग ओवरबॉट जोन क्रॉस करके निकल गया। अभी ऐसे सिचुएशन पे मैं आपको बोलूँगा अभी वेट एंड वॉच कीजिए। जो इस चैनल को पहले फॉलो करते था बहुत पहले से, उनको तो अच्छे से मालूम ही होगा, इसके पहले भी बहुत बार रिकमेंड किया था बाई करने के लिए। जो लोग बाई किया था अच्छी बात है, आज की डेट में प्रॉफिट में। नहीं बाई किया तो आपको फ्यूचर में फिर से मौका मिलेगा। ये नहीं कि एक बार मौका मतलब शेयर निकल गया मतलब फिर से दोबारा नहीं मौका नहीं मिलेगा, ऐसा नहीं होता, बाद में भी आपको मौका मिलेगा। तो बेसिकली कुछ टाइम पहले हमने देखा था शेयर अपना ऑल टाइम हाई टच किया था आठ सौ रुपये पे। अब यहाँ पे दोस्तों जो कि गोल्डमैन सैक्स की तरफ से टारगेट दिया नौ सौ, मतलब अपना ऑल टाइम हाई से भी ऊपर लेवल पे। तो उसके बाद शेयर के अंदर गिरावट हुआ था, बहुत तक हद तक यहाँ पे शेयर गिर गया था। बीच में हमने देखा था शुरुआत के समय पे जनवरी महीने पे ये लेवल टच किया था। तो फिलहाल कहीं ना कहीं दोस्तों पुराने लेवल के आसपास आता हुआ शेयर आज की डेट पे नजर आ रहा है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा एक साल का चार्ट। तो देखिए ये एक साल का चार्ट पैटर्न है। तो शेयर जब आठ सौ रुपये में पहुँच गया था तब देखिए एकदम से नहीं गिरा था। पहले सबसे पहला यहाँ पे सपोर्ट दिया था यही छः सौ रुपये का लेवल, यहाँ पे आप देख सकते हो छः सौ रुपये का लेवल यहाँ पे सपोर्ट मिला था, जिस वजह से बेसिकली लास्ट कुछ टाइम से अगर हम बात करें शेयर को, अगर आप ध्यान से ऑब्जर्व करोगे ये शेयर देखिए छः सौ रुपये के आसपास, देखिए यहाँ पे भी सपोर्ट रेजिस्टेंस फेस किया था, यहाँ पे भी रेजिस्टेंस फेस किया था, ये है मेन कारण। तो अभी अगर हम बात करें अगर आपको बाई करना है तो KPIT देखिए अगर 700 का लेवल ब्रेक करके ऊपर चला जाता है तो उस केस में बाई करना। दूसरे अगर सात सौ रुपये के लेवल में थोड़ा बहुत रेजिस्टेंस फेस करने के साथ साथ शेयर के अंदर नीचे की तरफ गिरावट होता है तो उस केस में आपका जो बाइंग लेवल रहेगा 620 से लेके छः सौ तीस रुपये का लेवल, और छः सौ रुपये का लेवल तो स्ट्रॉन्ग अभी सपोर्ट देगा KPIT के शेयर को, क्योंकि लास्ट बहुत महीनों से हमने देखा था इसी लेवल पे ही शेयर को स्ट्रॉन्गली रेजिस्टेंस फेस किया था। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स है जिसको पकड़ के आपको प्ले करना चाहिए। अब देखिए KPIT अगर 700 के ऊपर निकल जाता है तो उस केस में आप 700 के ऊपर बाई कर सकते हो, ठीक है, प्रेजेंट मार्केट प्राइस को बेस करके। अगर ऐसा ना हो कि जिसका चांस बहुत कम है, अगर नीचे की तरफ आता है तो उस केस में 620 से 30 ये बेस्ट बाइंग लेवल रहेगा KPIT के अंदर। बाकी दोस्तों कोई भी इन्वेस्ट करने से पहले खुद प्रॉपर स्टडी करना, एनालाइज करना, उसके बाद ही इन्वेस्ट करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।
तो दोस्तों अगर आपके पास ट्रेडिंग करने के लिए DEMAT Account नहीं है तो UPSTOX जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में DEMAT Account ओपन कर सकते हैं, जहां पे आपका ब्रोकरेज फीस ना के बराबर लगता है। लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आपको सिंपली ये चार चीज़ों को तैयार रखना है, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, एक कैंसिल चेक एंड आपका सिग्नेचर, और आधे घंटे के अंदर आपका DEMAT Account बन जाएगा।